नमस्कार दोस्तों, होली नज़दीक है और होली में mathri ना बने ऐसे कैसे हो सकता है। तो आज मैं दो तरह के mathri लेके आई हूँ, एक सूजी की मीठी mathri और एक methi mathri. दोनों बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत टेस्टी होता है और सबसे अच्छी बात इसे बहुत दिनों तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम बनाएंगे methi mathri। उसके लिए लिया है एक बड़ी कटोरी गेहूं का आटा और इसमें लेंगे दो बड़े चम्मच सूजी, बारीक वाली मोटी वाली जो भी हो आप इसमें सूजी ले लें, उससे ना जो mathri है वो सुपर खस्ता बनती है। साथ ही इसमें फ्लेवर्स के लिए डालेंगे थोड़ी सी कलौंजी यानी कि मंगरेला। उसके बाद एक छोटी चम्मच डालेंगे अजवाइन, एक छोटी चम्मच डालेंगे इसमें सॉरी जीरा डाला है। उसके बाद अजवाइन लेंगे हाथों से क्रश करके, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। जीरा और अजवाइन ज़रूर ऐड करें किसी भी तरह के mathri में। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो चम्मच सफ़ेद वाला तिल। ये खाने में हेल्दी भी होता है और साथ ही में mathri में बहुत ही अच्छा स्वाद भी आता है। तिल डालने के बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक mathri में थोड़ा सा कम ही रखें अपने स्वाद के अकॉर्डिंग, क्योंकि फिर बाद में खाने में यदि नमक ज़्यादा होता है तो टेस्टी नहीं लगता है। उसके बाद ले लिया है हमने अच्छे से कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर और methi mathri बना रहे हैं इसलिए यहाँ पे हमने सूखा हुआ मेथी का इस्तेमाल किया, यानी कसूरी मेथी का। इसको भी हाथों से क्रश करके लेंगे। आप चाहें तो इसमें ताज़ा मेथी भी ले सकते हैं, बिल्कुल बारीक बारीक काट के। इसकी रेसिपी ऑलरेडी हमारे चैनल पे है तो आप देख सकते हैं। अब मोइन के लिए इसमें हम तेल का इस्तेमाल करेंगे। तो एक जो खाने वाला चम्मच होता है नॉर्मल घर का, उससे हम इसमें पाँच चम्मच तेल डालेंगे। तो ये छोटी चम्मच है, तो पाँच चम्मच तेल डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मोइन का खास रोल होता है फ्रेंड्स mathri में खस्ता बनाने के लिए, तो मोइन अच्छे से डालना यानी तेल का जो क्वांटिटी होता है वो सही रखना बहुत ज़रूरी है। तो एक बड़ी कटोरी हमने गेहूं का आटा लिया है, यानी कि डेढ़ कप, यदि कप से नापे तो डेढ़ कप आटा लिया है, जिसमें हमने छः चम्मच तेल डाला है। थोड़ा तेल कम लग रहा था तो एक चम्मच तेल हमने यहाँ पे और डाला है और बहुत अच्छे से रब करते हुए इसको मिक्स करेंगे। और जब इस तरह से अच्छे टाइट वाली मुट्ठी बन जाएगी यानी कि मोइन इसका सही है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सख्त आटा लगा के तैयार करेंगे। तो जब भी mathri का आटा लगाएं तो सख्त लगाएं और बहुत ज़्यादा इसको गूंदे नहीं, यानी कि मसल मसल के एकदम इसको चिकना नहीं करना है, फिर उसमें लेयर्स नहीं आते। आपको लेयर खस्ता खस्तादार और परतदार mathri बनाना है ना, निमकी बनाना है ना, तो बस जस्ट एक जगह बाइंड करके रख दें। और ये देखिए हमारा आटा तैयार है। तो इसको दूसरे बर्तन में शिफ्ट करके साइड में रख देते हैं। और अब मीठी mathri के लिए आटा लगा लेते हैं। तो उसके लिए हमने एक छोटी कटोरी सूजी ली है और ये सूजी मोटी वाली है, बारीक वाली है तो भी ले सकते हैं। और उसके साथ ही लेंगे सेम कटोरी से एक कटोरी गेहूं का आटा। फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची का पाउडर डालेंगे और इसमें मोयन लगाएंगे हम घी से। तो जब भी मीठी mathri बनाएं तो घी का मोयन लगाएं और नमकीन बनाएं तो आप तेल का इस्तेमाल करें। तो तीन चम्मच हमने इसमें घी लिया है। घी को मेल्ट करके लेंगे यानी कि पिघला के लेंगे और अच्छे से रब करते हुए इसको मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे सूजी की mathri बना रहे हैं फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा ट्रिकी होता है। यदि इसमें आप मोयन बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो या फिर चीनी बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो ये टूटने लगती है, तेल में जाके बिखरने लगती है। तो इसमें जितना बाकी के mathri में मोयन डलता है उससे थोड़ा सा कम डालेंगे। तो तीन चम्मच हमने इसमें घी डाला है और ये देखिए मुट्ठी नहीं बन रहा था, इसी तरह से हमें मोयन लगाना है। अब इस mathri को मीठी करने के लिए मैंने यहाँ पे चाशनी का इस्तेमाल किया है। जो हमारे यहाँ लेफ्ट ओवर चाशनी बच जाता है ना, जैसे गुलाब जामुन के या फिर गुजिया के, तो वो हमें फेंकने पड़ जाते हैं, तो उसका बहुत ही अच्छा इस्तेमाल है। तो यहाँ पे लगभग चार चम्मच जैसा, चार बड़े चम्मच चाशनी थी, तो इतना सूजी और आटा के लिए बिल्कुल परफेक्ट था, तो मैंने वो ले लिया है। चाशनी नहीं है तो आप पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे, या फिर दूध या पानी में चीनी को घोल के भी उससे आटा लगा सकते हैं, सेम इसी प्रोसेस से। अब इसका आटा को लगाने के लिए यहाँ पे मैं दूध का यूज कर रही हूँ, आप सिर्फ पानी से भी आटा लगा सकते हैं, बट दूध डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। अब यहाँ पे सूजी है वो काफ़ी भरभरा सा होता है, तो यहाँ पे आटा लगेगा नहीं, तो दूध मिक्स करके हम इसको ऐसे फैला के कम से कम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इससे क्या होगा कि सूजी अच्छे से फूल जाएगी और एक आटे के फॉर्म में आ जाएगी इस तरह से, बिल्कुल देखिए, और एक सख्त आटा बन जाएगा। तो जब आप दूध मिलाए ना तो थोड़ा सा सूजी को गीला रखें, क्योंकि सूजी दूध या पानी पीता बहुत ज़्यादा है, मॉइस्चर बहुत ज़्यादा सोखता है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा मिला के रख देंगे। और 10 मिनट के बाद एक स्मूथ सा आटा तैयार हो जाएगा। इस तरह से गूंद लें आप अच्छे से मसल के। और ये देखिए दोनों आटा हमारा तैयार है। तो चलिए सबसे पहले हम बना लेते हैं मेथी वाला mathri. तो मेथी वाला जो हमारा डो है उसको ले लेंगे और जो मीठी वाली है उसको हम साइड में रख देंगे। अब इसके दो बराबर पोर्शन कर लेंगे और इसको हम थोड़े से हाथों से दबाते हुए इस तरह से लंबा कर लेंगे। और mathri बनाने का सबसे इजी प्रोसेस बता रही हूँ फ्रेंड्स, इसे आप बेल के काट के मनचाहा शेप में बना सकते हैं, लेकिन आज मैं जो तरीका बता रही हूँ वो मुझे स्पेशली सबसे ज़्यादा इजी लगता है। और मुझे जब भी जल्दी होता है या फिर कम समय में ज़्यादा mathri बनाना होता है तो मैं ये तरीका अपनाती हूँ। तो इस तरह से हमें डो का इस तरह से बना लेना थोड़े लंबे पोर्शन में और कैंची लेके बस इस तरह से काटते जाना है। बस ध्यान इसमें ये रखना है कि बहुत मोटी मोटी स्लाइसेस नहीं काटेंगे, बिल्कुल जितना हो सके पतला स्लाइस काट लेंगे। तो इससे जो है ना mathri एकदम जालीदार बनती है और जब सिकता है तो खूब खस्ता लगती है इस तरह से। तो मैं जब भी जल्दबाजी में होती हूँ तो बिल्कुल यही mathri बनाती हूँ और घर में भी सबको बहुत पसंद आता है। तो हमने वो सारी mathri बना के रख ली है। अब फटाफट चलिए सूजी वाली mathri को भी बना के तैयार करते हैं। तो इसको हम बेल के बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने आधा पोर्शन ले लिया है। बोर्ड पे सूखा मैदा या फिर आटा लगा लेंगे और एक मोटी सी रोटी बेल के तैयार कर लेंगे। इसको हमें बहुत पतला नहीं बेलना है, आप चाहें तो इसे भी थोड़ी सी ज़्यादा मोटी रख सकते हैं। और इसे हम बराबर टुकड़ों में काट के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से जो भी आपका मनचाहा शेप हो उस तरह से आप इसे काट सकते हैं। मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे स्क्वायर में कट करके तैयार कर लिया है। ये देखिए तो सारे mathri हमारे यहाँ पे बन के तैयार हैं। बहुत जल्दी बनती है फ्रेंड्स, इतनी सारी mathri मैंने सिर्फ आधे घंटे में बना के तैयार कर लिया था। तो होली बिल्कुल एक दिन बाद है और आपके पास समय कम है तो इन दोनों मठरियों को बना सकते हो। तो ये लास्ट मोमेंट रेसिपी हो गई है। तो देखिए यहाँ दोनों mathri हमारी तैयार है बेल के। अब तेल गरम करेंगे। सबसे पहले methi mathri फ्राई कर लेते हैं। तो मीडियम गर्म तेल हमें चाहिए और अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे आराम से सेकेंगे, जल्दीबाजी नहीं करेंगे, नहीं तो हाई फ्लेम पे सेकने पे ऊपर से कलर आ जाएगी, अंदर से कच्ची और रह जाएगी और क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो बस ध्यान रखना है कि फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखना है और आराम से 10 से 15 मिनट तक इसे हमें फ्राई करना है जब तक इस तरह के कलर ना आ जाए। तो ये देखिए हमारी मेथी मठरी बनके तैयार है। अब चलिए फटाफट हम मीठी मठरी भी इसी में फ्राई कर लेते हैं। तो इसे भी हम एक एक करके तेल में डालेंगे। इसके लिए भी फ्लेम सेम रखेंगे और आराम से उलटते पलटते हुए इसको हम सेक लेंगे। तो ये देखिए इसमें भी कलर बहुत जल्दी आता है क्योंकि इसमें चीनी है, तो फ्लेम को लो पे रखें और आराम से सेकने दें। यदि यहाँ मीठी मठरी आपकी तेल में जाने के बाद टूट रही है या फिर फैल रही है, इसका मतलब इसमें चाशनी ज़्यादा हो गया है। तो चाशनी का भी ध्यान रखना है, चीनी हमें थोड़ा कम रखना है और इसमें मोइन भी थोड़ा कम रहेगा। तो ये दोनों मठरी हमारी बनके तैयार है। फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और होली पे इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपके यहाँ होली में क्या-क्या बन रहा है ये भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छी अच्छी और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thank you for watching my all videos और आपको होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ।